बॉलिवुड की हर खबर के लिए प्रस कीजे बेल आइकन और जुड़े रहे ये वाट्सअप बॉलिवुड के साथ बॉलिवुड के बात करते हैं बॉलिवुड के महानायक अमिताब बच्चन के बारे में जो खुद तो अवाट फंक्शन में शामिल नहीं हुए लेकिन अपने साथ-साथ उन्होंने परिवार को भी इस अवाट फंक्शन में शामिल होने से मना कर दिया शेकर ने बच्चन परिवार से रिलेटेड अपने एक एक्सपीरियंस के बारे में लिखा मुझे तारीक ठीक से याद नहीं है और फिल्मों में अपने कमजोर जेनरल नॉलेच के लिए मैं माफी मांगते हुए कहूंगा कि मेरा पहला एक्सपीरियंस शायद 2004 का है उस वक्त बच्चन परिवार ने एक साथ कुछ मतभेदो के चलते पुरसकार समारो का बहिशकार किया था बात करते हैं करन जोहर की जो एक अवार्ड फंक्शन में गय और उनकी फिल्म नॉमिनेटेड नहीं थी तो उन्होंने विक्रमा दित्य मोटवानी के फिल्म उडान को मामूली बता दिया था साल 2011 के अवार्ड फंक्शन का जिक्र करते हुए शेखर ने लिखा उस साल की फिल्म मारी मिस खान सबसे बड़ी हिट फिल्म थी लेकिन स्क्रिन अवार्ड में इसे किसी भी कैटेगरी में नॉमिनेट नहीं किया गया था उस वक्त जूरी के अध्यक्ष जाने माने कलाकार अमोल पाले कर थे समारो में शारुक खान को कॉन्ट्रेक्ट के तहट मंच पर एक होस्ट की भूमिका निभानी थी समारो के तीन दिन पहले मुझे बॉयकॉट करने की धमकिया मिलने लगी करन जोहर मुझसे शिकायत कर रहे थे कि आखिर जूरी को उनके फिल्म किसी भी अवार्ड की काबिल कैसे नहीं लगी शेकर ने आगे कहा मुझे इस तरह के तर्क दिये गए कि अमोल पालिकर को साल की सबसे बड़ी हिट फिल्म आखिर नापसंद कैसे है उन्होंने विक्रमा दित्य मोटवानी की मामूली से फिल्म उडान को चुनने की हिमत कैसे की फिर हमने धैरे रखा और जब यूर्स चॉइस अवार्ड की घोशना हुई तब हमारी सास में सास आई वो अवार्ड उनके पक्ष में था फरानक्तर के बात करें तो उन्होंने अवार्ड लेने से इंकार कर दिया था और वज़ा जानकर आप काफी हैरान हो जाएंगे आईए आपको बता दें अगला किस्ता उन्होंने साल 2012 का बताया है जब विद्याबालन की The Dirty Picture और Multi Starter जंदगी ना मिलेगी दोबारा को सैयुक्त रूप से Best Film का Screen Award दिया गया शेखर ने लिखा यहाँ दग तो ठीक था लेकिन इन दोनों फिल्मों में सर्वश्रेश्ट निर्देशक का Award जोया अख्तर को छोड़ कर मिलन लूथरा को अनौन्स कर दिया गया जिसके बाद जंदगी ना मिलेगी दोबारा के सभी आक्टर्स और क्रू ने अवार्ड शो का बहिशकार करने की घोशना कर दी अब जब सर्वश्रेश्ट फिल्म का Award लेने कोई मंच पर नहीं आएगा तो Award function कैसा है शेखर ने आगे लिखा उस शाम हताशा में मैंने जावीद अख्तर तक से फोन पर गुजारिश की फिर इस Award function में फरहान आये तो जरूर लेकिन रूठे हुए मूड में काले कपड़े पहन कर उन्होंने कहा कि वो सिर्फ आदर जताने के लिए आये हैं लेकिन वो Award नहीं लेंगे कुछ मिनिट के बाद ही वो बहां से चली भी गए उस फिल्म की निर्माता इरोज नाओ की क्रिशिका लुल्ला उस समय वहां मौजूद थी हमने उनसे गुजारिश की लेकिन वो तो एकदमी शौक रह गई आखिर सभी आक्टर्स के रहते हुए वो पुरसकार कैसे ले सकती है एंड में हमने अपने ही एक करमचारी को फिल्म की तरफ से अवार्ड लेने के लिए बेजा एक तरफ जहां talented आक्टर्स को अवार्ड मिलने के चांसिस काफी कम होते हैं तो वही रितिक जैसे सूपर स्टार्स की नक्रिभी कम नहीं है एक बार रितिक ने आव॓र्ड लेने से मना कर दिया था और बज़र एक बार फिर काफी हैरान कर देने वाली है शेखर ने अपने आर्टिकल में एक किस्सा रितिक रौशन को लेकर भी कहा है उन्होंने लिखा ये बात साल 2007 की है जब रुतिक रौशन को फिल्म क्रिश के लिए बेस्ट आक्टर का अवार्ड मनना था साथ ही मंच पर वो एक परफॉर्मेंस भी देने वाले थे उस वक्त फिल्म के निर्देशक राकेश रौशन थे खूब मनाने के बाद रृतिक अवार्ड के लिए मान गए लेकिन पुरसकारों के बाद होने वाले पार्टी का उन्होंने बॉयकॉट कर दिया कट्रीना कैफ ने भी एक अवार्ड फंक्शन के दौरान अपनी परफॉर्मेंस के कुछ घंटे पहले इतना टैंट्रम दिखाया कि और्गनाइजर्स को उनके हाथ पैर जोडने पड़ गए शेकर ने एक वाक्या कट्रीना कैफ का भी बताया है जिसमें उन्होंने लिखा साल 2012 में कट्रीना ने स्टेज पर कारिक्रम पेश करने का करार करके और पूरा भुकतान देने के बावजूद कुछ मिनट पहले ही बखेडा खड़ा कर दिया उनका कहना यही था कि जब उन्हें कोई अवार्ड नहीं दिया जाता है तो उन्हें क्यों बुलाया जाता है मैं उनकी वैनिटी वैन में गया, वो शो के लिए सच धच कर तयार थी वो अचानक से चिलाने लगी कि आखिर हमेशा उन्हें क्यों बुलाया जाता है जब कोई अवार्ड ही नहीं दिया जाता कॉमेंस के जरीए हमें जरूर बताइए और ऐसी अपडेट्स के लिए देखते रहें वाटसब बॉलिवूर्ड